हेलो दोस्तों, welcome to the Indian guitar channel. मैं हूं Nitin Nischal Nit-A। सो पिचिंग कैसे करते हैं, किसी भी सैंपल को किसी भी स्केल में कैसे कन्वर्ट करते हैं। इवन सैंपल पे कई बार स्केल का नाम भी नहीं लिखा होता कि कौन सा स्केल है, मेजर है, माइनर है, या इसको पिच करके हम जैसे मान लीजिए नाम लिखा भी हो ए माइनर, तो उसको मैं सी माइनर पे मेरा गाना बन रहा है तो मैं उसको सी माइनर में चाहता हूँ। ये सारी चीज़ें हम कैसे करेंगे इसके बारे में जो होने वाला है आज का वीडियो ये होने वाला है। सो, अभी तक आपने जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो हम बात करते हैं इस टॉपिक के बारे में, ठीक है जी। आइए स्क्रीन पे देखते हैं। ये हमारे पास सैंपल, इसके ऊपर बाकायदा लिखा हुआ है कि ये ए माइनर स्केल पे है, यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। पहले हम सैंपल को सुनते हैं। ठीक है जी, ये हमारा ए माइनर सैंपल है, ठीक है जी, ए माइनर सैंपल है। सो, इसके ऊपर लिखा भी हुआ है। पहले तो हम सैंपल को देखेंगे कि सैंपल का जो है स्केल कौन सा है, ठीक है। अगर बाई चांस सैंपल पे ना लिखा हो तो हमने कैसे फाइंड आउट करना है, आपने इस पर डबल क्लिक करना है कुछ इस तरीके से, लेफ्ट क्लिक माउस के बटन को दबा के यहाँ पे आप जाएंगे, यहाँ पे आप राइट क्लिक करेंगे माउस के बटन से, यहाँ पे आप जाएंगे एडिट इन ऑडियो एडिटर में, ठीक है जी। यहाँ पे आप आ गए हैं, यहाँ पे आप क्या करेंगे, आप इस वाले ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पे रीजन्स लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे जाएंगे डिटेक्ट पिच रीजन्स, ठीक है। इसको कर्सर करके जो माउस के कर्सर से जूम करके देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है ए स्केल, ठीक है जी। ए स्केल यहाँ पे लिखा हुआ है, यानी कि ए स्केल से ये ए नोट से जो है वो ये सैंपल शुरू हो रहा है। इससे आपको पता लग गया कि ये इसका नोट है जो ए है, ठीक है। अभी हमें ये क्लियर नहीं हुआ है कि ये ए माइनर कोड है या ए मेजर कोड है, ठीक है जी। अगर आपको यहाँ से भी क्लैरिफाई ना हो कि अगर ए नोट है कि नहीं है, इसको डबल कंफर्म करने के लिए आप एक जो है वी एस टी प्लगइन जो है वो एक प्लगइन है मिक्सर में आप इंस्टॉल कर सकते हैं, फ्री प्लगइन है, आप डाउनलोड करके उसको ऐड कर सकते हैं। उसका नाम है जी जी ट्यून प्लगइन, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। मिक्सर में जाएंगे, ये वाला प्लगइन है जी ट्यून प्लगइन, ठीक है। आपने क्या करना है, आपने डबल क्लिक करना है, इसको किसी भी ट्रैक में डाल देना है। मैं पाँच नंबर में डाल देता हूँ। पाँच नंबर पे आपने जाके यहाँ से जी ट्यून को सिलेक्ट कर लेना है, जी ट्यून आपके पास आ जाएगा। तो जैसे ही आप सैंपल को प्ले करेंगे वो आपको यहाँ पे इसका स्केल जो स्टार्टिंग स्केल से लेके जितने भी नोट्स इसमें प्ले हो रहे हैं सारे नोट्स की आपको इन्फॉर्मेशन देगा। उन नोट्स को सुन के आपको ये पता लग जाएगा कि इसमें कौन कौन से कोड जो है वो हम डाल सकते हैं, ठीक है जी। आपको तो एक तो नोट भी बता रहा है, प्लस आपको इन्फॉर्मेशन भी दे रहा है कि इसमें जो मेजर चीज़ें हैं, मेजर नोट्स किसकी आवाज़ आ रही है वो भी आपको बताएगा। सुनते हैं। मुझे जो मेन दिखा है वो ए दिखा है, सी दिखा है, डी दिखा है, जी दिखा है, जो मेन इसमें नोट्स आ रहे हैं, ठीक है। तो हमारा जो स्टार्टिंग है, स्टार्टिंग कहाँ से हुआ था, स्टार्टिंग ए से हुआ था, तो हमें डबल क्लैरिफाई हो गया, डबल हमने जो है यहाँ पे पक्का कर लिया है कि हमारा जो नोट है जो ए ही लग रहा है, यानी कि स्केल जो कंफर्म हो गया, स्केल है वो ए है।
स्टार्टिंग में हमारा ए आ रहा है, ठीक है जी। अब हमने ये कैसे पता करना है कि ये ए माइनर है या ए मेजर है, तो आपको सिंपल सा तरीका बताऊंगा। आप इसको प्ले करें साथ में, साथ में आप जो है अपने पियानो पे या आपके पास कोई भी इंस्ट्रूमेंट जो आपको बजाना होता हो, जैसे मेलोडी का होगी या गिटार हो गया, आप साथ में ए माइनर कोड को बजा के देखें, आपको साथ में मैच लगता दिख रहा है कि नहीं दिखता, आपको वहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है जी। फॉर एग्जांपल मैं ए माइनर के साथ मैच करके देख रहा हूँ तो मुझे लगेगा कि यहाँ पे मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा, हम देख लेते हैं, ठीक है। कुछ इस तरीके से मैंने बजा के देखा है तो मुझे ए माइनर के साथ बिल्कुल ये मैच कर रहा है, तो यानी कि मुझे ए ये जो है स्केल ए माइनर ही लग रहा है। अगर मैं इसके साथ ए मेजर बजा के देखूँ तो मुझे मैच लगता दिखेगा, तो मैं मानूंगा कि ये ए मेजर है, बट ए मेजर के साथ ये बिल्कुल मैच नहीं कर रहा, उसका ट्यून ही अलग आ रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको कानों को कस देना पड़ेगा, लिसनिंग बढ़ाएं, सुन सुन के आपको पता लगेगा कि ये ए माइनर है या ए मेजर है। एक टाइम आएगा आपको सुनते ही पता लग जाएगा कि ए माइनर स्केल ही है, इसमें ए मेजर नहीं है। जैसे अभी मेरा सिस्टम है, मुझे सुनते ही पता लग जाता है कि ये जो स्केल है ये ए माइनर है। तो आपको थोड़ा सा साथ में मैच करके देखना पड़ेगा कि ये ए माइनर बज रहा है या ए मेजर बज रहा है। मेन था स्केल का कि स्केल कौन सा है, नोट कौन सा है, वो हमें क्लियर, क्लियर होगा कि ये ए नोट है, ठीक है। साथ में आप ए माइनर को बजा के देखें, अगर ए माइनर के साथ ही मैच हो रहा है तो यानी कि ए माइनर स्केल रहेगा। अगर किसी कोई भी ए मेजर के साथ मैच हो रहा होगा तो ये ए मेजर स्केल जो है रहने वाला है। थोड़ा सा आपको कानों को कस देना पड़ेगा। ये रही हमारी बात जो है वो सैंपल का जो स्केल है वो कौन सा है इसके बारे में। तो सैंपल को किसी भी स्केल में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है जी। मैं ये नहीं बोलने वाला कि अगर आपका कोई माइनर स्केल है तो आप उसको मेजर में कन्वर्ट कर दोगे, वो पॉसिबल नहीं है। अगर कोई माइनर है तो आप उसको माइनर में ही कन्वर्ट कर सकते हैं, कोई अगर मेजर है तो उसको मेजर में ही कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। आप माइनर को मेजर में कन्वर्ट नहीं कर सकते सैम्पल्स में। तो आप माइनर को माइनर में ही, जैसे मान लो कि मेरा जो ये वाला स्केल है ये ए माइनर पे है, ठीक है जी। तो उससे पहले मैं आपको एक चीज़ सिखाना चाहूँगा, थोड़ा सा ध्यान दें, थोड़ा सा फोकस करें, मैं आपको क्या बताने वाला हूँ, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ये हमारा पियानो रोल है, ठीक है जी। जो हमारा स्टार्टिंग नोट है वो होता है सी ए वाला, ठीक है। मैं आपको पियानो रोल खोल के दिखाता हूँ, ठीक है। तो हमारा स्टार्टिंग नोट होता है सी ए वाला, ठीक है। हम एग्जाम्पल ले रहे हैं, कोई भी एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे हमारा सी है, तो जो ये सी से जो हर एक नोट के बीच में डिफरेंस होता है ना, जो जैसे ये सी है, ये सी शार्प है, ठीक है, ये सारे नोट्स में जितना भी डिफरेंस है वो हंड्रेड सेंट्स का होता है। एक यूनिट है सेंट्स, ठीक है। हम पियानो रोल में यूनिट को यूनिट को यूज़ करेंगे सेंट्स को, C E N T S cents, ठीक है। सो जो अगर आप सी से सी शार्प तक जाएंगे तो इसका डिफरेंस रहेगा हंड्रेड सेंट्स, ठीक है। अगर सी शार्प से डी तक जाएंगे तो ये भी हंड्रेड सेंस रहेगा। तो हर एक नोट में जो डिफरेंस है वो हंड्रेड सेंस रहेगा, चाहे वो वाइट नोट के बीच में डिफरेंस हो, जैसे इन दोनों के बीच में है, ये भी हंड्रेड सेंस रहेगा, इन दोनों के बीच में हंड्रेड सेंस रहेगा डिफरेंस। तो मतलब सारे नोट्स के बीच में जो डिफरेंस है वो हंड्रेड सेंस रहेगा, ठीक है। मान लें कोई स्केल सी पे है यहाँ पे, पर आप उसको सी शार्प में कन्वर्ट करना चाहते हो, यानी कि इस वाले नोट में। अब इतना तो आपको पता होगा कि इन सारे नोट्स के नाम क्या क्या है। अगर आपको इतना भी नहीं पता तो आप कोड थ्रू ही जाके सीखे पहले, ठीक है। आपको नोट्स के नाम पता होने बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ये हमारा सी शार्प नोट है, ये हमारा सी नोट है, ठीक है। अगर आप सी को सी शार्प में कन्वर्ट करना चाहोगे तो आप इसको हंड्रेड सेंस बढ़ा दोगे, इसमें हंड्रेड सेंस प्लस कर दोगे, ठीक है। नोट कीजिए कॉपी पे पहले फ़िलहाल के लिए। अगर आप सी को सी शार्प यानी कि एक नोट आगे लेके जाना चाह रहे हैं तो इसमें आप हंड्रेड सेंस बढ़ा दोगे। ऐसे अगर आप सी को सी शार्प, आप अगर आप सी को एक नोट पीछे करेंगे तो पीछे वाला नोट का नाम क्या रहेगा, वो इस नोट का नाम है बी, तो आप इसमें हंड्रेड सेंट्स माइनस कर दोगे, ठीक है। तो आप इसमें से हंड्रेड सेंट्स जो है माइनस कर दोगे। सेम हमारा रहेगा ए के लिए, हमारा ए नोट कौन सा है, हमारा ए नोट है ये वाला, ठीक है। तो अगर मैं ए नोट को ए शार्प नोट तक चेंज करना चाहता हूँ, जैसे ए को अगर मैं ए शार्प में चेंज करना चाहता हूँ तो दोनों में डिफरेंस क्या रहेगा, बिल्कुल उसके साथ ही है, तो यानी कि उसके साथ ही है, तो दोनों में डिफरेंस रहेगा हंड्रेड सेंट्स का। ये इसके बिल्कुल साथ आ रहा है तो दोनों में डिफरेंस रहेगा हंड्रेड सेंट्स का। मैंने आपको बताया कि हर एक नोट में डिफरेंस हंड्रेड सेंट्स का होता है, तो हम इसको हंड्रेड सेंट्स प्लस कर देंगे अगर हमने इसको ए शार्प में कन्वर्ट करना है, ठीक है जी। कन्वर्ट करने के लिए आप क्या करेंगे, आप इसको डबल क्लिक करेंगे, सैंपल को डबल क्लिक किया, ये मोड आ गया आपका, मोड पे क्लिक करेंगे, इस पे आप स्ट्रेच पे जाएंगे, ठीक है, स्ट्रेच पे जाएंगे, स्ट्रेच आ गया यहाँ पे। तो आप यहाँ पे पिच पे जाएंगे, इसको कर्सर से ऊपर नीचे करेंगे तो आप ऊपर देखेंगे इधर पैनल में यहाँ पे जो है पिच चेंज हो रही है, सेंट्स में इसका लिखा आ रहा है, आप देख पा रहे हैं। अभी हंड्रेड सेंस चेंज हो गया, अभी टू हंड्रेड सेंस चेंज हो गया, अभी थ्री हंड्रेड सेंस चेंज हो गया। अगर मैं इसको सिर्फ एक नोट आगे बढ़ाऊं यानी कि ए शार्प, तो मेरे को सिर्फ हंड्रेड सेंस बढ़ाने की ज़रूरत है, ठीक है। हमने हंड्रेड सेंस बढ़ा दी। अब हम क्या करेंगे, दोबारा से यहाँ पे स्ट्रेच पे क्लिक करेंगे और इसको ई थ्री जेनरिक पे क्लिक कर देंगे ताकि सैंपल के साउंड को फ़र्क ना पड़े बट स्केल चेंज हो जाए। तो इसको हम ई थ्री जेनरिक पे ले ले आएंगे। अब इसकी आप साउंड सुनेंगे तो अभी आप ए शार्प का साउंड आएगा, ए का साउंड नहीं आएगा, यानी कि ए शार्प माइनर का आपको साउंड सुनेगा, ठीक है। ये जो साउंड आ रहा है ये ए शार्प माइनर का आ रहा है। दोबारा से आप देख लें इसको टेस्ट करके भी अगर आप देख सकते हैं तो ये ए शार्प माइनर का साउंड आ रहा है, सुन पा रहे हैं, ये ए शार्प माइनर का साउंड आ रहा है क्योंकि हमने इसको हंड्रेड सेंस आगे बढ़ा दिया है। तो आ, ये रही हमारे सैंपल को चेंज करने की बात। जैसे आपने इसको जितना भी आगे लेके जाना है अपने ओरिजिनल नोट से, आप इसको उतने सेंट्स जो है बढ़ा सकते हैं। हम उसकी एग्जाम्पल भी लेंगे।
फॉर एग्जांपल मैंने अब इस ए वाले नोट को जो है, मैंने इसको ए शार्प में नहीं करना, मैंने इसको जो करना है, मैंने इसको बी पे करना है, ठीक है। बी पे करना है, यानी कि मेरा जो ए नोट है वो ये वाला है, पर मैंने इसको बी पे करना है, तो कितना आगे जाऊंगा, एक और दो, ठीक है, एक और दो, तो दो नोट में आगे गया इस वाले नोट से, तो ये हमारा जो आ जाएगा बी आ जाएगा। तो यानी कि दो नोट, यानी कि एक एक नोट के अंदर डिफरेंस था वन हंड्रेड सेंट्स, तो दो नोट का डिफरेंस कितना हो गया टू हंड्रेड सेंट्स। तो हम इसको टू हंड्रेड सेंट्स बढ़ाएंगे तो ये दो नोट आगे चला जाएगा, यानी कि ये फिर चला जाएगा बी स्केल पे, बी नोट पे। तो फिर से स्ट्रेच पे आएंगे, हंड्रेड सेंस की जगह हम इसको टू हंड्रेड सेंस कर देंगे, दोबारा से हम ई थ्री जनरेट पे क्लिक करेंगे। तो अब जो साउंड आएगा, अब ये जो साउंड आएगा बी नोट का आएगा, यानी कि बी माइनर स्केल का जो साउंड आने वाला है हमारे पास, सुन के देखें। ठीक है जी, बिल्कुल सही। दोबारा से हम आते हैं, हमें बी नोट भी नहीं चाहिए, हमें बी माइनर स्केल भी नहीं चाहिए। मैं चाहता हूँ जो मैंने ए माइनर स्केल है उसको मैं सी माइनर स्केल पे चेंज कर दूँ। मेरा जो गाना है वो सारा सी माइनर पे बना हुआ है, बट जो मेरा बी माइनर स्केल है, ए माइनर स्केल है सॉरी, जो मेरा, उसको मैं सी माइनर में कन्वर्ट करना चाहता हूँ। तो दोबारा से आएंगे ए माइनर स्केल के ऊपर, यानी कि ए नोट के ऊपर। तो यहाँ से सी कितना दूर है, एक दो तीन, तीन नोट दूर है यहाँ से सी, तो यानी कि थ्री हंड्रेड सेंस। एक नोट का डिफरेंस वन हंड्रेड सेंस था, तीन नोट का डिफरेंस कितना हो गया थ्री हंड्रेड सेंस। तो मैं दोबारा से जाऊंगा, अगर मेरे को सी माइनर चाहिए तो मैं इसको थ्री हंड्रेड सेंस चेंज कर दूंगा। दोबारा से स्ट्रेच पे क्लिक करेंगे, टू हंड्रेड की बजाय थ्री हंड्रेड सेंस चेंज कर देंगे, फिर से ई थ्री जनरेट करेंगे। अब जो आवाज़ आएगा वो सी माइनर का आवाज़ आएगा, सुन के देखें। बिल्कुल सही, हमने आगे बढ़ाना सीख लिया है। तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, कोशिश करें कि जो सैंपल है जो आप जिसको कन्वर्ट करना चाहते हैं उसका जो डिफरेंस है 300 टू 400 सेंस ही रहें, क्योंकि उसके बाद थोड़ा सा आवाज़ चेंज होना शुरू हो जाता है। ज़्यादा चेंज नहीं होता, बट फिर भी मैं ट्राई करता हूँ कि आप पास वाला सैंपल ढूंढें कोई अच्छा सा। हाँ, अगर कोई सैंपल बहुत अच्छा है जो आपको बहुत दूर मिल रहा है तो आप उसको ले, अदरवाइज आप कोई सैंपल ढूंढे जो तीन हंड्रेड या थ्री हंड्रेड या फोर हंड्रेड सेंस जो ही ज़्यादा दूर ना हो, तीन या चार नोट का डिफरेंस ही हो। तो हमने आगे बढ़ाना सीख लिया है। मैं इसको फिर से रीसेट कर दूंगा, यहाँ पे हम फिर से रीसैम्पल पे आ जाएंगे, फिर से हम इसको रीसेट कर देंगे, तो हमारा फिर से ए माइनर ये बन जाएगा। ठीक है, तो हमने आगे बढ़ाना सीख लिया है, बट हमने पीछे बढ़ाना नहीं सीखा है। पीछे कैसे लेके आएंगे इसको, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम दोबारा से जाएंगे। तो ये मेरा ए माइनर स्केल यानी कि ए नोट है। मैं चाहता हूँ इसको मैं जो है वो जी शार्प माइनर स्केल में कन्वर्ट करना चाहता हूँ, यानी कि जी शार्प नोट पे मैं इसको लेके आना चाहता हूँ।
तो आप सिर्फ एक कदम पीछे आए हैं, सिर्फ एक नोट पीछे आए हैं, यानी कि 100 सेंस। तो आप क्या करेंगे, आप सिंपली यहाँ पे जाएंगे, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे स्ट्रेच पे और इसको माइनस में कर देंगे 100 सेंस। आप ऊपर देख पा रहे हैं यहाँ पे माइनस में 100 सेंस जो है नीचे चला गया है। फिर से जाएंगे ई थ्री जेनरिक पे क्लिक करेंगे, जो अब साउंड आएगा वो एक नोट नीचे का आएगा, यानी कि आपका जी शार्प माइनर का साउंड जो है वो आने वाला है। सुनते हैं। सेम प्रोसेस आगे भी कंटिन्यू होगा। अगर आपको चाहिए कि आप जी शार्प की बजाय आपको जी माइनस नोट चाहिए, यानी कि आप दो नोट नीचे आना चाहते हैं, डिफरेंस दो नोट का है, यानी कि आप ए माइनर पे हैं बट आपको जी माइनर चाहिए, यानी कि one two two hundred sense आप नीचे आना चाहते हैं, तो आप इसको 200 सेंस नीचे करेंगे तो वो जो साउंड आएगा वो जी माइनर का आने वाला है। दोबारा से स्ट्रेच पे जाएंगे, फिर इसको 200 सेंस पे क्लिक करेंगे, फिर से ई थ्री जनरेट करेंगे। सो, सो जो ये साउंड है, ये जो आने वाला है, ये आएगा आपको जी माइनर का साउंड। ये जो साउंड है ये आपको जी माइनर का साउंड आएगा। सो गाइस, इस तरीके से हमने सीखा कि हम नोट को कैसे चेंज कर सकते हैं किसी भी सैंपल के अंदर, किसी भी स्केल के अंदर। नोट का स्केल कौन सा है, माइनर है, मेजर है, हमने सब कुछ सीख लिया है। अगर अब तक आपने फिर भी सब्सक्राइब नहीं किया है, इतनी आपके लिए मैं मेहनत करता हूँ, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब, आपका मेरे को प्यार चाहिए रहेगा। जल्दी से सब्सक्राइबर बढ़ाएं ताकि हम आगे और सारी चीज़ें मेरे साथ आप जो है सीख पाए। Thank you so much guys. मेरे काफ़ी सारे सॉन्ग्स आ चुके हैं, जाके सुने। अभी जो लेटेस्ट रिलीज़ हुआ है वो है बता देना, जाके ज़रूर सुने। Thank you so much guys, फिर से मिलेंगे।